कि मिन्या ने कानपूर टेस्ट जीत कर रचायत यहास बांगलादेश को दूसरे टेस्ट में साथ फिकेट से रॉंदा भारत ने पांचवेट दिन के दूसरे सेशन में हासिल की जीत कानपूर में बांगलादेश की दूसरी पारी 146 रनों पर सिम्टी शादमान इसलाम ने 50 रन की पारी खेली दूसरी पारी में चमके टीम इंडिया की गेंद बाज जस्पृत बुम्रा आरश्विन और रविंद जडेजा ने बांगलादेश के तीन-तीन विकेट अपने नाम किये अकाश दीप को मिली एक काम्यापी कानपूर टेश की दूसरी पारी में भारते कप्तान रोहिट चर्मा ने बनाए आठ रन मेधी हसन मिराज ने हासल किया रोहिट का विकेट कानपूर में रोहिट ने दोनों पारी में बनाए 31 रन भारते बल्लेबाज शुब्मन गिल तेजी से रन बनाने के चक्कर में हुए आउट मेधी हसन मिराज ने छे रन पर किया शुब्मन गिल को आउट पहली पारी में गिलने बनाए थे 49 रन मंग्लेदेश के खिलाब दो मैचों की सीरीज में भारती गिंद बाजो करहा बोल बाला दो मैचों की चार पारियों में मुम्रा और आराश्विन ने हासिल किये 11 विकेट कानपो टेस्ट की पहली पारी में 50 लगाने वाले ये शस्वीज आइस्वाल ने दूसरी पारी में दिखाया दमखम टेस्ट करियर का छटा अर्थ शतक चरा टीम इंडिया ने कानपो टेस्ट दो दिन में जीता, पहले दिन के दूसरे सेशन में बारिश ने किया परिशान, दूसरे और तीसरे दिन बारिश की वज़े से नहीं हुआ मैच, पांचवे दिन भारत ने दूसरे सेशन में हासिल की जीत टेम इंडिया का घर में जलवा बरकरा साल 2013 के बाद होंग ग्राउंड में लगाता जीती अठारवी टेस्सीरीज बांगलेडेश को टेस्सीरीज में दोशुने से पहईा वोई चर्मा के कप्तानी में भारत टीम ने जीती चचर्छी टेस्सीरीज साल 2022 में रोहित की कप्तानी में भारत ने श्रिलंका को दोशूने से हराया था वर्ल टेस्ट चैंपेंशिप में टीम इंडिया का दबदबा 11 मैचों में भारत के नाम आठ टी आठ जीत 98 पॉइंट्स के साथ टेवल में भारत नंबर वन पर कापिस टेस्ट सीरीज पर दोशूने से कबजा करने के बाद भारती टेम T20 सीरीज के रहे तयार 6 अक्टूबर को बांगलदेश के खिलाब दिल्ली में खेला जाएगा T20 सीरीज का पहला मैच कानपर टेस की दोनों पारियों में अर्चत तक लगाने वाले ये श्रस्वी जाइसवाल को मिला मैन अफ तो मैच का खिताब 11 विकेट लेने वाले अश्विन बने मैन अफ तो सीरीज मांगलदेश को टेस सीरीज में हराने के बाद रोजचर्मा ने दिया बयान जीत के लिए पूरी टीम को दिया क्रेडिट मुंबई के कप्तान अजिंके रहाने ने टेस्ट ओफ इंडिया के खिलाव खेली अच्रत के पारी चौथे विकेट के लिए रहाने और श्रे सेयर के बीच 102 रनों की साजेदारी अस्ट्रेलिया अंडर 19 यूथ टीम के खिलाव भारत के वैभव सुर्यवंशी ने खेली श्रत के पारी पहले अनोफिशल टेस्ट में वैभव ने बनाए 62 गेंद पर 204 रन उस्ट्रेलिया यूथ टीम के गेंद पाज विश्विर राम कुमार ने जट के चार विकेट थॉमस ब्राउन ने लिए तीन विकेट एडिसन श्रीरीफ ने भारत के दो विकेट के अपने नाम तो मैचों की टी-20 सीरीज एक-एक से बराबर होने के बाद वन डे सीरीज के लिए दक्षन अफरीका और आइलेंड तैयार अभुदावी में 2 अक्टूबर को खेला जाएगा पहला मुकाबला तीन मैचों की वन डे सीरीज के सभी मैच अभुदावी में खेले जाएंगे आइलेंड ने दूसरी टी-20 मुकाबले में अफरीका को 10 रन से हराकर उलट फेर किया